आसपास क्षेत्र से पधारे हुए जिकड़ी भजनों के सच्चे श्रद्धालु महान भाव श्री चंद्रपाल सिंह जी, जिनकी ये तृतीय पुण्यतिथि पर ये कार्यक्रम चल रहा है, उसका आज द्वितीय दिवस दूसरा दिन है। बड़ा सुंदर कार्यक्रम चल रहा है, बड़ा प्यार दुलार आशीर्वाद कलाकारों को मिल रहा है आपका, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। एक बार कहना चाहता हूं, अवगत कराना चाहता हूं फिर से आप सभी सज्जनों को, मैं उदयभान सिंह अकोला और ढोलक पर साथ दे रहे हैं भाई धर्मवीर सिंह चाहर भवनपुरा जेंगारा, पैड पर साथ दे रहे हैं भाई वीरेंद्र जी और घनश्याम जी जो झीका की आवाज आप तक पहुंचा रहे हैं, Rohtash शर्मा जी जनूथर से जो रिकॉर्डिंग करता है। आइए इनके द्वारा प्रस्तुति आप लोग सुनिएगा। भैया धर्मवीर हो। सज्जनों, ये हमारा क्षेत्र ब्रज में आता है और ब्रज के महानायक कृष्ण कन्हैया। देखिए, राधा और कृष्ण नाम दो हैं लेकिन शक्ति एक ही है। दोहे के माध्यम से मैं आपको ये ज्ञात कराना चाहता हूं, सुनिए कि शक्ति एक कैसे है। एक समय भगवान श्री कृष्ण और पास में बैठी हुई थी रुक्मिणी जी। रुक्मिणी जी ने भगवान कृष्ण से यह प्रश्न कर दिया कि प्रभु, ये सारी दुनिया आपका नाम रटती है, कृष्ण का नाम रटती है और आप राधे का नाम रटते हो, ये मामला क्या है? सुनिए क्या कह रही है। प्रभु कौन है ये राधिका जिसके ख्वाबों में तुम रहते हो, सारी दुनिया कृष्ण कृष्ण कहती है, तुम राधा राधा कहते हो। आखिरी शब्द आए तो थोड़ा बोल करके उच्चारण करिए, इससे हमें भी एहसास होता रहेगा कि आप सुन रहे हैं। सजना, भगवान श्री कृष्ण मुस्कुरा गए और बोले कि प्रिय, ये तुम खुद जांच कर लो कि ये राधा कौन है। तो सज्जनों, किसी सम्मानीय व्यक्ति के पास में जब मिलना होता है तो खाली हाथ नहीं जाते हैं। रुक्मिणी जी राधे रानी से मिलने जा रही हैं, इतना बड़ा वाला गिलास लेकर के गई और उसमें गर्म दूध भर के ले गई और जाकर के राधे जी को अर्पण कर दिया। और देखिए क्या हुआ, वो थी वियोगिन श्याम की और उस आस में ही जी गई, और गर्म दूध रुक्मिणी ने दिया, उस दूध को राधा पी गई, उस दूध को पी लिया। लेकिन हे बंधुओं और ममता की मूर्ति माता और बहनों, जब रुक्मिणी जी लौट करके वापस आई तो यहां देखिए गजब हो गया। क्या गजब हो गया? लौट की आई रुक्मिणी, हर लौट की आई रुक्मिणी तो जान के लाले पड़ गए, और गर्म दूध राधा ने पिया उत श्याम के छाले पड़ गए। तो एक बार दोनों हाथ उठा करके जयकारा लगा दें, बोलिए बांके बिहारी लाल की। वो कहा है कि प्रभु ने दी है जुबान पर बोलता नहीं है, प्रभु ने दी है जुबान पर बोलता नहीं है, हरि के गुण गाने को मुंह खोलता नहीं है। जीवन में तेरे एक दिन ऐसा दौर आएगा और तू बोलना तो चाहेगा पर बोल नहीं। तो ध्यान कर ले प्यारे, एक दिन वो आएगा। आज सजनों वही बात कहना चाहता हूं, छोटी सी अवस्था, 5 वर्ष की अवस्था, बालक ध्रुव सौतेली मां के कठोर वचनों से घायल होकर के अपनी मां सुनीति के पास पहुंचता है और कहता है कि मैं, उस मैया ने मुझे धक्का मार दिया, मुझे पिताजी की गोद में बैठने नहीं दिया। सजनों, धन्य ऐसी भारतवर्ष में ऐसी माताएं पैदा हुई, अपने लाल को समझाने लगी, बेटे जब गोद में बैठना है तो सच्ची गोद में बैठ जा, उस परम पिता परमेश्वर की गोद में बैठ जा। ऐसे संस्कार डालने वाली माताएं जिस घर में होती है सजनों, वो घर आगे बढ़ता है। आज वो छोटा बच्चा वन को जा रहा है और अपनी मां से आज्ञा ले रहा है, भैया धर्मवीर हो तज करके सारा हो तज करके सारा ये धन माल जा रहा है, और राम के भजन को तेरा लाल जा रहा है। राम के भजन को तेरा लाल जा रहा है। अरे राम पिता और राम ही माता, और न कोई अपना है। एक बार फिर कहना चाहता हूं कि मैं आपके पास में नीचे नहीं आ सकता, वहीं से आशीर्वाद आप लोग बनाए रखिए और केवल शब्दों की तरफ ध्यान दीजिए। सुनिए। अरे राम पिता और राम ही माता, और न कोई अपना है। झूठे हैं सब नाते रिश्ते, झूठा जग का सपना है। हो तज करके सारा, हो तज करके सारा ये धन माल जा रहा है, राम के भजन को तेरा लाल जा रहा है। राम के भजन को तेरा लाल जा रहा है। आइए सज्जनों, अब ध्यान को उसी जगह केंद्रित करें जो पहले भजन चल रहा था। महाभारत की वो कथा आपके बीच में कल आपके लिए रखी थी। हिडम नाम के दानव का वध करने के पश्चात में पांचों पांडव माता कुंती आगे बढ़ जाते हैं और एक चक्रावत नगरी में पहुंचते हैं और एक ब्राह्मणी के घर में जाकर के निवास करते हैं। समय गुजरता गया, समाज बैठी है, बुजुर्ग बैठे हैं, थोड़ा ध्यान दीजिए। समय गुजरता गया और एक दिन उस कुंती मैया ने देखा कि जिस ब्राह्मणी के घर में हम रह रहे हैं वो ब्राह्मणी रो रही है। केवल रोती तो कोई बात नहीं थी, लेकिन और आगे बात क्या थी। एक दिन रुदन सुनो कुंती ने, रोवे नारियां दुखिया है, और देख के होश उड़े कुंती के, खुद रो रही घर की मुखिया है। सो रोवे और पकवान बनावे, रोवे और पकवान बनावे, जाके चूल्हे चढ़ी करैया, और सोच में पड़ गई कुंती मैया। आज कुंती मैया विचार कर रही है, ये मामला क्या है, ये ब्राह्मणी रो रही है, उधर पकवान भी बना रही है, ये क्या चक्कर है। तो सज्जनों, ब्राह्मणी के नजदीक पहुंच करके जाकर के पूछने लगी माता कुंती, क्या पूछ रही है भैया, सुनिए।
हरे कुंती लागी कहने बता दे, और बहन बात सुन मेरी, और कहा तो पे औखा पर गई कैसी मदद करूं मैं तेरी। ओ बहना री जीजरी। आइए 100 रुपए का पुरस्कार दे रहे हैं आदरणीय प्रेम सिंह जी फौजी, जो यहीं के रहने वाले हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। सुनिए, हर तन का तुम मुख से बोल भेद दे। अरे बहना कुछ तो बोल मुख से, तन का तुम मुख से बोल भेद दे, खोल क्यों नीर बहावे। सच्चो साथी सच्चो साथी वही काम जो विपता में ये आवे। ओ बहना री जीजरी, ओ बहना री जीजरी। सज्जनों, यहाँ पर पूछा कि बहन मुझे बताओ मामला क्या है, तो वो ब्राह्मणी कहने लगी कि रोज की भेंट चढ़े एक नरकी, रोज की भेंट चढ़े एक नरकी, दानो अत्याचारी है, और एक साल में हर हालत में एक घर की आ जाए बारी है। सो कल की बारी मेरे घर की, कल की बारी मेरे घर की, तो अब पीर बता दूं दिल की, और जाते नाय रुके मेरी हिल की। सज्जनों, ब्राह्मणी ने कहा कि बहन हमारे यहाँ एक राक्षस रहता है, और जिसके लिए एक भेंट जाती है हर मकान से, कुछ पकवान वगैरह जाता है, और एक इंसान की भेंट जाती है। मेरे कल मेरे बेटे की बारी है और मेरे पास केवल एक ही बेटा, मैं इसलिए रो रही हूं। सज्जनों, कुंती धीरज बना रही है और कहने लगी, सुनिए, हर कुंती कह रही तेरे घर में और कट रहो भक्त हमारो है, और बुरे वक्त में बहना तेने दीनों बहुत सहारो है। बुरे वक्त में बहना तेने। अरे पांच पांच बेटा है मेरे। अरे बहन, जब हमारा समय खराब चल रहा था तो तूने हमें मदद दी। आज तेरे पास में समय खराब है तो तेरे पास एक बेटा है, मेरे पांच बेटे हैं, घबराने की कोई बात नहीं है। जवाब दिया, अरे पांच पांच बेटा है मेरे, हर कोई मतवारो है। एक बेटा की भेंट चढ़ाऊं कह लखन पर के बारो है। एक बेटा की भेंट चढ़ाऊं कह लखन पर के बारे। इस प्रकार से जवाब दिया। लेकिन बंधुओं, उधर में आज कुंती की बातों को सुन करके ब्राह्मणी की आंखों में आंसू हैं और हिलकी बंद गई। और भैया समझाने लगी, बतलाने लगी और कहने लगी है भैया धर्मवीर, अरे सुन कुंती के बचन हो, सुन कुंती के बचन, एकदम रोए गई मिसरानी। हे सुन कुंती के बचन, एकदम रोए गई मिसरानी। और गंगा जमुना की धारा बरस रहो नैनन से पानी। ये भारत देश हमारो है हो, अरे बहन, ये भारतवर्ष है और यहाँ अतिथियों का सम्मान किया जाता है। अतिथि देवो भव, अतिथि देवता के समान होता है और आप हमारे अतिथि हैं। ये भारत देश हमारो है, मेहमान देवता होए लगे प्राणन ते प्यारो है। आप सब अतिथि हमारे हैं हो भैया, आप सब अतिथि हमारे हैं। अरे भेंट की कह की बहना तेने बादर फारे हैं। पुत्र बहना भेजूं तेरो, पुत्र बहना भेजूं तेरो, मेरे यही कर्मन को लेख पुत्र में भेजूंगी मेरो। मेरे यही कर्मन को लेख पुत्र में भेजूंगी मेरो। मेरे यही कर्मन को लेख पुत्र में भेजूंगी मेरो। मैं अपने ही पुत्र को भेजूंगी, मेरी कर्म में यही लिखा है। लेकिन कुंती कह रही सुन ले बहना, कुंती कह रही सुन ले बहना, क्यों लेख कर्म के पढ़ रही है और मुए भरोसो मेरे बेटे न पे तू काय को जिद पे पड़ रही है। सो आगे ना तेरो वंश बढ़ेगा, आगे ना तेरो वंश बढ़ेगा। जो तेने बेटा भेंट चढ़ायो तो कुंती ने धीरा बधायो। सजनों, आज कुंती ने उस ब्राह्मणी को धीरज बनाया, लेकिन उधर में ब्राह्मणी तो घर पे है, कुंती माता चली है जहां पे पांचों पांडव विराजमान थे, और जाकर के भीमसेन बलधारी से मां कुंती कहने लगी है, बेटा भीम, आज संकट की घड़ी है और आज हमारी लाज बचाना तुम्हारे हाथ में है। भीम ने कहा, मां जल्दी बताओ मामला क्या है, बात क्या है? तो कैसे कहने लगी है, सुनिए। हरे ध्यान लाला और सुन ले तू धर की भीमा ध्यान, ध्यान बेटा सुन ले तू धर के भीमा ध्यान हो। बेटा बेटा अपनो फर्ज निभाए दे, मिसरानी को लाल बचाए दे। हरे भीमा अपनो फर्ज निभाए दे, मिसरानी को लाल बचाए दे। बेटा अपनो फर्ज निभाए दे, मिसरानी को लाल बचाए दे। हर मान मेरे छोकरा वाले हनुमान जी, वहां के जो महंत हैं बच्छामनी वाले, वो सम्मान कर रहे हैं 100 रुपए से। बहुत बहुत धन्यवाद। आइए हर मान मेरे, हरे मान मेरे। श्रीमान सतवीर जी होता वाले 100 रुपए सम्मान कर रहे हैं कलाकार के लिए। बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद। सुनिए, हर मान मेरे आंचल को रख ले बेटा मान, मान मेरे आंचल को रख ले भीमा मान। क्या भीमा बली तू बन को जइयो। हाँ जी भाई साहब, गुप्त दान 50 रुपए, बहुत बहुत धन्यवाद। भीमा बली तू बन को जइयो, ताने कोरे तू बल अजे। हरे भीम बली तू बन को जइयो, ताने को तू बल अजमैयो। भीम बली तू बन को जइयो, ताने कोरे तू बल अजमैयो। बेटा मैं तुझे आज्ञा दे रही हूं, क्या हो जान तेरी, अरे जान तेरी बेशक चली जाए बेटा जान, क्या जान तेरी बेशक चली जाए बेटा जान।
आचल को रख ले बेटा माए। इस प्रकार से भीमसेन बलधारी को समझा रही है माता कुंती और कह रही है बेटा आज बात की बात है, तुझको वन में जाना होगा। कैसे भैया धर्मवीर जी? और ये जो जिकड़ी के अंदर एक नई चीज इस मंच पे अभी क्षमा चाहूंगा, किसी कलाकार की बुराई नहीं है, लेकिन अभी किसी ने नहीं सुनाई, जिसको उठा बोलते हैं, मैं सुना रहा हूं आपके बीच में। हरे वीर को मान करे सब दुनिया और नाए कायर की शान, नाए कायर की शान। हो मिसरानी को लाल बचाई दे, हे मिसरानी को लाल बचाई दे, ले ले दाने के प्राण, ले ले दाने के प्राण, हो ले ले दाने के प्राण। सजनों, भीमसेन अपनी माँ के बच्चनों को सुनकर के एकदम खड़े हो गए, गदा को संवार लिया और देखिए चलने लगे हैं उस दानव का वध करने के लिए। कैसे ढोला के माध्यम से। अरे बचन सुन के मैया के और भीमा ने लीनी गदा उठाए। बचन सुन के भीमा के, हे बचन सुन के भीमा ने लीनी है अपनी गदा उठाए। हो अपनी को भीमा चल दियो, बैठे रहें और थोड़ा अंदर आ जाए। समझ गए, वर्षा का मौसम है और थोड़ी थोड़ी बूंद भी बढ़ने लगी है। अंदर आ जाइए, बैठ जाइए, वाटर प्रूफ है, बैठिए। बनी को भीमा चालो, मैया को दियो शीस झुकाए। बनी को भीमा चालो, बनी को भीमा चालो, मैया को दियो शीस झुकाए। आइए अब एक छोटा सा गीत सुनेंगे और नेक्स्ट आगे की कथा अगले दौर पे आपको सुनाएंगे। फिलहाल एक छोटा सा गीत सुनिए। और अभी अच्छा सज्जनों, आइए कार्यक्रम को हमारे श्रोताओं की इच्छा के अभी थोड़ा कड़ी पूरी हो जाए तो उड़ान के माध्यम से बतलाया कैसे भैया। परम पूज्य परम श्रद्धेय हमारे जो शहीद हैं भाई चंद्रपाल जी, उनकी माता जी 100 रुपए सम्मान कर रही हैं, बहुत बहुत धन्यवाद। आइए सज्जनों, आज भीमसेन बलधारी और जो कुछ पकवान था उसको भी पहले तो मन करके वहां पे पा लिया घर पे, फिर उस दानव के लिए जो भेंट रखी थी उसको लेकर के चलने लगे कैसे। और ये 100 रुपए का सम्मान कर रहे हैं भाई साहब, धन्यवाद। सो भैया और सुनो महाराज, हरे बोझ जाने सर पे धर लीनो, और बनी को भीमा चल दीनो। बोझ जाने सर पे धर लीनो, बनी को भीमा चल दीनो। बंधुआ आग के सीना में जलती, आग के सीना में जलती। ऐसे ऐसे महापुरुष दूसरों की रक्षा के लिए खुद प्राण की बाजी लगाने के लिए तैयार हो गए। ये भारतवर्ष वो ही है और आज भी ऐसे योद्धा, ऐसे वीर हैं जो देश और धर्म के लिए अपनी जान की परवाह न करके प्राणों को न्यौछावर कर जाते हैं। जय हो, धन्य है। सुनिए इस भारतवर्ष माता के लिए बार बार नमन।
हो आग के सीना में जलती, कोई धरे जोर से कदम है, कदम से कांप जाए धरती, कोई धरे धरा पे पावे, कोई धरे जोर से कदम। ये हुई कड़ी। और जो जो ये कथा आगे बढ़ती जाएगी तो आपको ऐसा रोचकता इसमें बढ़ती जाएगी, लेकिन समय के हिसाब से जुड़ करके चलना पड़ता है। आइए कथा भी गीत के माध्यम से मैं आपको ऐसी सुनाने जा रहा हूं जो शायद पहले आपने इस मंच पे नहीं सुनी होगी। सज्जनों, अभी तीन प्राणियों की बात आई थी, बहुत सुंदर कथा, बहुत सुंदर ऐतिहासिक बातें बतलाई अभी, लेकिन मैं आपके बीच में रख रहा हूं मां की शक्ति क्या है, तो थोड़ा सा जुड़िए आप लोग। एक परिवार था और परिवार में चार प्राणी थे, एक पति और एक पत्नी और उनके एक बेटा और एक बेटी। ध्यान से सुनना, एक शब्द भी अगर ध्यान से भटक गया तो फिर कथा समझ में नहीं आएगी। चार प्राणी थे, पति और पत्नी और एक बेटी और एक बेटा। हर माँ बाप की चिंता होती है जब बेटा और बेटी विवाह के योग्य हो जाते हैं तो उनके विवाह की चिंता होती है, खास करके बेटी की चिंता होती है। सज्जनों, बेटी और बेटा जब विवाह के योग्य हो गए तो पिताजी को और माता को चिंता होने लगी बेटी की। और सज्जनों, ध्यान से इस कथा को सुनिए, उस पिता ने अपने रिश्तेदारों से मिलकर के एक जगह अपनी बेटी का रिश्ता पक्का कर दिया और उधर में पत्नी को पता नहीं था, उस बेटी की मां को पता नहीं था, उसने भी अपने पियर वालों से मिलकर के एक जगह दूसरी जगह उस अपनी बेटी का रिश्ता पक्का कर दिया। और संयोग की घड़ी अब आई, संयोग की बात अब आई कि उस भाई ने भी अपने मित्रों से मिलकर के अपनी बहन का रिश्ता तीसरी जगह पक्का कर दिया। बड़ी विचित्र घटना, विचित्र बात। सज्जनों, वो जो बेटी थी मां भगवती की भक्त थी, आज वो बेटी मां से प्रार्थना कर रही है, क्योंकि दरवाजे पे तीन तीन बारातें आ रही हैं, एक ही तारीख दे दी थी तीनों ने। कौशलेंद्र जी गगवाना के 50 रुपए दे रहे हैं, बहुत बहुत धन्यवाद। सज्जनों, एक ही तारीख और तीन बारातें दरवाजे पे, तीन बर हैं और कन्या है एक। अब विचित्र बात है, लेकिन आइए क्या होता है सुनिए।
और तुमसे बात कहूं एक न्यारी, तुमसे बात कहूं एक न्यारी, और देना ध्यान सभी सरदारी, संकट घोर है। और कैसे इज्जत बचेगी तीनों ओर है, कैसे इज्जत बचेगी तीनों ओर है। हो। अब सुनिए, उस बेटी ने मां भगवती का ध्यान किया, मां मेरी लाज बचा लो। और देखिए क्या होता है। सज धज कर तीनों बाराते दरवाजे पे आई। भैया सज धज कर तीनों बाराते दरवाजे पे आई। अम्बे माँ ने आकर देखो क्या लीला दिखलाई। ओ माँ ने बन के नागिन कारी, ओ माँ ने बन की नागिन कारी, देखो वो लड़की डस डारी है गयो शोर है। कैसे इज्जत बचेगी तीनों ओर है, कैसे इज्जत बचेगी तीनों ओर है। और हे बंधुओं आइए, एक नागिन आई, ये मां की लीला थी, और उस नागिन ने उस बच्ची को डस लिया। और जो क्रियाकर्म होता है मरने के बाद में, वो सब प्रक्रिया होने लगी। अब सज्जनों, वो जो तीन वर थे जो पति बनने जा रहे थे, उनका हाल सुनिए, वो क्या हो रहा, वो क्या कर रहे हैं। एक पति ने उसकी याद में त्यागा भोजन सारा। एक पति पहला वाला जो बनने जा रहा था, उसने उसकी याद में अन्न पानी त्याग दिया। एक पति ने उसकी याद में त्यागा भोजन सारा, दूजा संग चिता में जलकर हुआ प्रभु को, दूजा संग चिता में जलकर हुआ प्रभु को प्यारा। तीजे ने देखो पिंडे की भारी, वहां पे प्रकट भई महतारी है गयो शोर है।
इज्जत बचेगी तीनों और है, कैसे इज्जत बचेगी तीनों और है। और भैया समय को ध्यान में रखते हुए शॉर्ट में ले रहा हूं, सुनिए। एक व्यक्ति जो था पति बनने जा रहा था, उसने अन्न पानी त्याग दिया। दूसरा चिता में जल के भस्म हो गया और तीसरे ने अपनी साधना में यानी बैठ गया भजन ध्यान करने में। मैया को प्रसन्न किया, मां आ गई और सज्जनों मां ने कहा बोलो क्या बात है। आदरणीय श्रीमान सुगण सिंह जी यहीं के रहने वाले 50 रुपए से सम्मान कर रहे हैं, बहुत बहुत धन्यवाद। सज्जनों, माता और बहनों, मां ने कहा क्या बात है, बोले कि इसको जिंदा कर दो मैं शादी रचाऊंगा। मैया बोली कि भैया ऐसा है बेटा, साथ में एक और जल करके भस्म हो गया, वो उसको भी जिंदा करना पड़ेगा। बोले मंजूर है। मां से ले संजीवन विद्या उन दोनों पे डारी, मां से ले संजीवन विद्या उन दोनों पे डारी। अरे अम्बे मां की महिमा देखो है दुनिया में न्यारी। उन दोनों को जिंदा किया, सबका ले हिलोरे जिया। उन दोनों को जिंदा किया, सबका ले हिलोरे जिया। लागी डोर है कैसे इज्जत बचेगी तीनों और है कैसे। और अब निचोड़ सुन लीजिए इस गीत का। सज्जनों अंतिम कड़ी में निचोड़ रख दिया कवि ने, ध्यान से सुनिए। अब यहाँ एक प्रश्न भी उठता है, वो दोनों थे उनको जिंदा कर दिया, फिर वही समस्या आ गई, तीन वर हैं और कन्या है एक। अब शादी किसके साथ होनी चाहिए? जिसने उन दोनों को जिंदा किया उसके साथ, या जो जल करके भस्म हो गया उसके साथ, या जिसने अन्न पानी त्याग दिया उसके साथ? विचार करिए आप जी।
अलग अलग विचार हैं, कोई बात नहीं, मैं आप तक पहुंचा रहा हूं इसका निचोड़ सुनिए। कुछों के विचार हैं जिसने उनको जिंदा किया उस कन्या को उसके साथ होनी चाहिए, लेकिन उधर में सुनिए क्या जवाब दिया कवि ने। हरे जिंदा करने वाला माने पिता दिया बतलाई। जिंदा करने वाला माने उसको पिता घोषित कर दिया, क्योंकि पैदा करने वाला कौन होता है? पिता के समान होता है, होता है ना? क्या बात है। हरे जिंदा करने वाला माने पिता दिया बतलाई, जो संग जल कर आया चिता से वो था उसका, अरे जो संग जल कर आया चिता से वो था उसका भाई। अब भाई कैसे हो गया? देखिए, पहले ये प्रथा थी, पति और पत्नी जल करके भस्म हो जाते थे, सती प्रथा थी पहले, है ना? लेकिन वो भस्म हो जाते, लेकिन यहां तो ये अग्नि से फिर निकल करके आए हैं, इसलिए भाई बहन हो गए। महाभारत में एक दृष्टांत भी आता है द्रौपदी और धृष्टद्युम्न का। सज्जनों ध्यान से, द्रौपदी और धृष्टद्युम्न का अग्नि से निकल करके आए, इसलिए भाई बहन कहलाए। हरे जो संग जल कर आया चिता से वो था उसका भाई, जिसने भोजन भी तज डाला, जिसने भोजन भी तज डाला, देखो कोई बना घर वाला, देखो कोई बना घर वाला, बंध गया मोहर है। ऐसे इज्जत बची है तीनों।